नमस्कार। यात्रा के दौरान हम पहुँचे बागमुंडी। ये बागमुंडी का बाज़ार और बागमुंडी एक ब्लॉक है पुरुलिया डिस्ट्रिक्ट का और सफ़र जारी है। यात्रा गांव के बीच से ये किसान देखिए किस तरीके से धान की फसल से धान को अलग कर रहे हैं, डंठल को अलग कर रहे हैं। एक हैंड मशीन है, मैनुअली चलती है, ये मोटर से भी चलती है। इससे धान के बीज को धान से अलग किया जाता है। ये देखिए, और ये खूबसूरत नज़ारे यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। गांव की पगडंडियों से होते हुए छोटे बड़े कच्चे पक्के उबड़ खाबड़ रास्ते, चारों तरफ हरियाली, इसी के बीच से होते हुए ये जो मेरा सफ़र है वह आज जाएगा केस्टो बाजार इरिगेशन स्कीम। यहाँ रास्ता तो लगता है कि बंद है, और लेकिन जाया जा सकता है और नीचे से ट्राई करते हैं, जहाँ तक संभव होगा जाएंगे। आए हम लोग। ये देखिए, ये कोई गवर्नमेंट ऑफिस। यहाँ जितनी ऊंची बड़ी बिल्डिंगें आपको दिखाई पड़ेंगी, ये बिल्डिंग या तो होटल हो या तो कोई रेस्टोरेंट या फिर गवर्नमेंट से रिलेटेड कोई बिल्डिंग होगी। हम लोग एकदम फुटहिल में हैं। आगे कुछ ही क्षण में ayodhyapahar की चढ़ाई हम लोग चढ़ेंगे। और ये मेरी धन्नो और साथ में सोमनाथ भाई, यहाँ से हम लोग लेफ्ट की तरफ मुड़ेंगे और इरिगेशन स्कीम को देखने के लिए चलेंगे कि यहाँ डैम बना करके किस तरीके से सिंचाई के लिए पानी इकट्ठा किया जाता है और ऑफ सीजन में उसी को कैनल के माध्यम से किसानों तक पहुंचाया जाता है या खेतों तक पहुंचाया जाता है। ये सामने जो पहाड़ दिख रहा है ayodhyapahar यही है। बागमुंडी से हम लोग अयोध्या की तरफ बढ़ रहे हैं। धीरे धीरे और नज़दीक पहाड़ों के आ रहे हैं हम लोग। ये कोई गवर्नमेंट स्कूल, रास्ता यहाँ ठीक नहीं है। ये देखिए धान और धान से लदी बैलगाड़ी, पूरा का पूरा ग्रामीण जीवन और ये सुंदर इन्वायरमेंट। ये देखिए कोई होटल है, पहाड़ के ही नीचे आपको इस तरीके के बहुत सारे होटल मिल जाएंगे। अगर आप आते हैं तो ठहरने की यहाँ व्यवस्था मिलेगी आपको। कहीं पर रास्ते बहुत ही ख़राब हैं, कहीं पर रास्ते बहुत ही सुंदर हैं, तो कोई बात नहीं, ये तो पार्ट ऑफ जर्नी है। अगर आप यात्रा कर रहे हैं तो आपको अच्छे बुरे सभी तरीके के लोग मिलेंगे और अच्छी सड़कें, कभी टूटी फूटी सड़कें भी मिलेंगी। ये देखिए गर्मी बहुत ज़्यादा है, पेड़ के नीचे लोग आराम फरमा रहे हैं। ये हिल पर चढ़ने के पहले का ये ये नज़ारा, ये दृश्य, मैंने हर एक चीज़ को शूट करने का प्रयास किया है जहाँ तक संभव हो। और मैंने पिछले वीडियो में भी बताया कि मैं मोबाइल से ही वीडियो शूट कर रहा हूँ, तो क्वालिटी थोड़ी सी गड़बड़ हो सकती है, फिर भी मैं प्रयासरत हूँ कि जितना से जितना हो सके अच्छी अच्छी चीज़ों को कवर किया जाए। ये जो माउंटेन चेन आप लोगों को दिख रहा है, एक्चुअल में माउंटेन नहीं है, हिल है। ये पूरा का पूरा Ayodhya hill है, अयोध्या की पहाड़ी है। कितना सुंदर रोमांचकारी ये दृश्य। जैसे जैसे पहाड़ों की तरफ बढ़ रहे हैं उत्सुकता और बढ़ रही है। लगभग 600 मीटर की ऊंचाई पर हम चढ़ेंगे, मैं और मेरी धन्नो। ये एकदम पहाड़ के नज़दीक यहाँ के खेत खलिहान, गांव, ये देखिए रोड की हालत बहुत ही ख़राब है। धन्नो फिसल रही है इन छोटे छोटे बजरी के ऊपर, तो संभाल करके चलाना भी पड़ रहा है। ये देखिए यहाँ से थोड़ी सी अच्छी सड़क दिखी और ये Lower dam का नीचे का जो दीवार है उसके उधर पानी इकट्ठा है, वहाँ ऊपर की तरफ जाएंगे अब हम लोग। यहाँ से एलिवेशन शुरू हो गया, चढ़ाई शुरू हो गई, एकदम सीधी चढ़ाई है। आप लोगों को वीडियो में शायद कम ही दिख रहा होगा कितना एलिवेशन है। यह है केस्टो बाजार इरिगेशन स्कीम। इस डैम से भी सिंचाई का काम होता है। इसे Lower dam के भी नाम से जाना जाता है। इसके ऊपर जब हम चढ़ेंगे और अपर डैम में जब जाएंगे तब आप लोगों को दिखाएंगे कि वहाँ इरिगेशन के साथ साथ इलेक्ट्रिसिटी कैसे जनरेट होती है, किस तरीके से विद्युत भी तैयार की जाती है, जिसे हाइड्रो प्रोजेक्ट के नाम से जाना जाता है, जल विद्युत। और ये ऊपर हम लोग चढ़ते हुए और नीचे का नज़ारा आप लोग को मैं दिखाऊं। एकदम देखिए खड़ी चढ़ाई है। ये चूँकि बहुत एरिया में फैला हुआ माउंटेन नहीं है, हिल नहीं है, इसलिए ये चढ़ाई इस पर एकदम खड़ी है। यहाँ से मैं आप लोगों को Lower dam आज दिखाऊंगा इस वीडियो में। अगर वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस कर लेंगे ताकि कोई भी नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। यहाँ से लेफ़्ट टर्न लेने के बाद एकदम सीधी चढ़ाई, एकदम खड़ी, ये बहुत सुंदर व्यू और सामने Lower dam, ये जो दिख रहा है ये झील है, जहाँ से डैम से पानी जब छोड़ा जाता है तो झील के माध्यम से होकर के फिर कैनल से होकर के और वो खेतों तक वह पानी पहुंचता है। यहाँ से मैं नीचे का नज़ारा आप लोगों को दिखाऊं। ये पहुँचे लगभग हम लोग Lower dam. एक इसके ऊपर भी है और हाइट पर जाना है, लगभग 300 मीटर और हाइट पर अगर जाएंगे तो वहाँ पर अपर डैम दिखेगा और वही मेन डैम है जहाँ से सिंचाई भी होती है और बिजली भी पैदा की जाती है। Lower dam बाएं से रास्ता है जाने का, लेकिन वो ऑफिशियली लोगों के लिए है, अनऑफिशियली लोगों के लिए उधर जाना मना है। तो हम लोग ऊपर से डैम को देखेंगे। ये देखिए यहाँ पर एकदम सीधी चढ़ाई है एकदम। आप लोगों को वीडियो में थोड़ा बहुत समझ में आ रहा होगा चढ़ाई, और ये बड़ी गाड़ियों को, को भी चढ़ने में प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन हमारी धन्नो भी कम नहीं है, ये भी पहाड़ पर चढ़ाई दी हम लोगों को। और ये लगभग लगभग हम लोग आधी दूरी तय कर चुके हैं। 300 मीटर की ऊंचाई पर हम लोग आ चुके हैं। ये सामने आपको दिखेगा यहाँ से, और मैं आप लोगों को दिखाऊं कि यहाँ से डैम का नज़ारा कैसा दिखता है। देखिए ये है Lower dam और ऊपर हाई टेंशन वायर आपको दिख रहा होगा, उसके खंभे दिख रहे होंगे जहाँ से इलेक्ट्रिसिटी जनरेट की जाती है। ये Lower dam है। ये अभी चूँकि जून का महीना है तो ये लगभग ड्राई है, रेनी सीजन में ये पूरा भर जाता है, तो यहाँ से इरिगेशन के लिए पूरे वर्ष पानी रखा जाता है। ये देख सकते हैं आप यहाँ से, ये उसका पानी रोका गया जो बांध बनाया गया है। यहाँ से देखिए पूरा का पूरा ये व्यू दिख रहा है। और ये मेरी धन्नो खड़ी है, सोमनाथ भाई हैं। तो वीडियो कैसा लगा आज तक यही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।